मात्र छह महीने के मुख्यमंत्री बनने के लिए अपने छह विधायक का बलि चढ़ा दिया। क्या हुआ अरुणाचल प्रदेश में के लिए? छह विधायक का बलि दिया है, इसलिए दिया है। मैं आप के माध्यम से bihar के आवाम को बताना चाहता हूं कि बहुत जल्द आप सुन लेंगे कि जनता दल यूनाइटेड का भाजपा में विलय हो गया।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. आज से जेडीयू की दो दिवसीय बैठक हो रही है और इस बैठक में चर्चा होगी आखिर चुनाव के नतीजे ऐसे क्यों रहे कि जेडीयू जो है वो तीसरे नंबर की पार्टी bihar में बन गई। हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के Qari Sohaib जी हैं। बैठक होगा, मंथन होगा और रणनीति तैयार होगी साल 2021 की जेडीयू के लिए।
मंथन होगा, क्या मंथन करेंगे वो कि अंतरात्मा को आरएसएस के हेडक्वार्टर में जाके उन्होंने बंद कर दिया है। क्या मंथन करेंगे कि bihar की जनता ने जनादेश दिया था Tejashwi Yadav जी को, उसकी डकैती कर लिया। क्या मंथन करेंगे, क्या जवाब देंगे अंतरात्मा को अपने? क्या उनका आत्मा इस पर कांपेगा नहीं, रोएगा नहीं, घबराएगा नहीं कि bihar की जो करोड़ों आवाम है ये कराह रही है, जो महाजंगल राज के महाराजा लोग जिस तरह से bihar पर एक बार फिर से नीतीश कुमार को थोपने का काम किया गया है। नीतीश कुमार जी जो मंथन कर रहे हैं, मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि आप मंथन कीजिए, अंतरात्मा को जगाइए और मंथन करके जगा के bihar की आवाम से जाके माफ़ी मांगिए। ए bihar की मालिक, bihar के मालिक, हमने आपके जनादेश का चोरी किया, डकैती किया, मात्र छः महीने के मुख्यमंत्री बनने के लिए अपने छः विधायक का बलि चढ़ा दिया। क्या हुआ अरुणाचल प्रदेश में? क्यों नहीं होगा? अब सोचिए कि जो नीतीश कुमार जी के मंडली के लोग कल तक राष्ट्रीय जनता दल पर निराधार आरोप लगाया करते थे, उनको जवाब मिल गया होगा। हम तो बहुत जिम्मेदारी से ये बात कहते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल का पंचायत का अध्यक्ष भी अगर बनाया जाता है तो पार्टी के निष्ठावान डिसिप्लिन लोग ही बनाते हैं, लेकिन जनता दल यूनाइटेड का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर जी को बनाया गया। खुद खुले मंच से नीतीश कुमार जी ने कहा कि हमने तो अमित शाह जी जो वर्तमान अध्यक्ष थे उनके कहने पर बनाया। जिस दल का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दूसरे दल के अध्यक्ष के कहने पर बना रहा हो, उस दल का छह विधायक चला गया तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन नीतीश जी, मैं बताना चाहता हूं कि आपने सिर्फ छह महीने के मुख्यमंत्री के लिए छह विधायक का बलि दिया है, इसलिए दिया है। मैं आप के माध्यम से bihar के आवाम को बताना चाहता हूं कि बहुत जल्द आप सुन लेंगे कि जनता दल यूनाइटेड का भाजपा में विलय हो गया। इसलिए ये तय है कि जदयू का विलय भाजपा में होगा।
इसलिए नीतीश जी, अभी भी वक्त है bihar की जनता के साथ जो आपने छल किया है, जो धोखा किया है, जो उनके मत का आपने डकैती किया है, उनके जनादेश का दूसरी बार चोरी किया, डकैती किया है, bihar की जनता से माफ़ी मांग लीजिए, नहीं तो bihar की जनता तो आपको माफ़ नहीं करेगी। न दुनिया में आप चैन से रहिएगा, न दुनिया से जाने के बाद चैन से रहिएगा, क्योंकि bihar का लोग कराह रहा है, रो रहा है। हफ्तों लोगों ने खाना नहीं खाया, क्योंकि लोगों ने सपना देखा था, दस लाख नौजवानों ने सपना देखा था कि तेजस्वी जी जब मुख्यमंत्री बनेंगे 24 घंटे के अंदर पहले कैबिनेट में हम 10 लाख लोगों को नौकरी मिल जाएगी। वो सामान्य काम, सामान्य वेतन की मांग करने वाले लाखों लोगों ने, हजारों लोगों ने, लाखों लोगों ने, जितने जो कर्मचारी हैं सब लोग मांग कर रहे थे, उन सारे लोगों ने सपना देखा था कि तेजस्वी जी का मुख्यमंत्री बनते ही 24 घंटे में हमारा सामान्य काम, सामान्य वेतन हो जाएगा। और भी बहुत सारे लोग जो जितने आप देखिए क्या हो रहा है, रोज मर्डर हो रहा है, एक दिन में सत्ताईस सत्ताईस मर्डर हो रहा है। आपने चलाया था, हमने ट्वीट किया था, सारा आंकड़ा पेश किया था, वो तो आपने चलाया तो वो तो सरकार का दिया हुआ आंकड़ा था, bihar सरकार का, लेकिन उसमें सरकार 40 परसेंट आंकड़ा छुपा लेती है।
अरुणाचल प्रदेश मामले पर क, कल सीएम नीतीश कुमार का बयान आता है, वो कहते हैं कि ये कोई बात नहीं है, बैठक में चर्चा होगी।
40 परसेंट जोड़ दीजिए। वही वही तो बात कह रहा हूं, वही तो मैंने कह दिया कि जिस पार्टी, इससे पहले भी उनका एक विधायक तोड़ चुका है नागालैंड में बीजेपी, तीन चार महीना पहले ही। उस समय तो आप चूंकि एक टूटा था तो बहुत हंगामा नहीं हुआ, कोरोना का माहौल था, हर चीज़ तो रात के अंधेरे में बीजेपी करती है ना, किसान के खिलाफ बिल पास कर देती है रात के अंधेरे में, ए, सारे रेलवे को, रेलवे की प्रॉपर्टी को बेच देती है रात के अंधेरे में, सारे एयरपोर्ट को बेच देती है रात के अंधेरे में, बड़ी बड़ी सरकारी कंपनियां को बेच देती है रात के अंधेरे में, सारे अब किसान के ज़मीन को बेच दिया रात के अंधेरे में। तो सारा काम रात के अंधेरे में करती है। क्या ज़रूरत थी अंधेरे में करने का? क्योंकि चोर जो होता है वो रात में चोरी करता है, वो अंधेरे में चोरी करता है। तो नीतीश कुमार जी इसलिए उनके लिए को, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि कह तो रहे हैं कि जिस दल का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष वर्तमान अध्यक्ष अमित शाह के कहने पर बनाया गया हो, उसके लिए छह विधायक चला गया तो ये कोई बड़ी बात तो नहीं है। अब जब जदयू का विलय हो जाएगा बीजेपी में, उस वक्त भी नीतीश जी कहेंगे कोई बड़ी बात नहीं है, उस वक्त भी सोचेंगे। लेकिन मैं एक बिहारी होने के नाते, एक bihar का वोटर होने के नाते नीतीश जी को मैं सलाह दे रहा हूं कि नीतीश जी, आपने जो पाप किया है, bihar की जनता से हाथ जोड़ करके माफ़ी मांग लीजिए, उसके बाद bihar की जनता आपको माफ़ कर देगी अगर आप माफ़ी मांग। bihar, बिहारियों का दिल बहुत बड़ा होता है, bihar, bihar का दिल बहुत बड़ा है, पूरे देश के लिए bihar है। आप तो bihar के रहने वाले हो, इसी माटी के लाल हो, आके माफ़ी मांग लो और bihar की जनता आपको माफ़ कर देगी।
चलिए, ये थे Qari Sohaib. फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation.